Messing with my head again. You had your heart set on me. But these feels, they come and go, and they come so easily.
तो 99 परसेंट लेडीज़ों की ना सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या होती है दिन भर की? दिन भर में हम जो भी मील अपने किचन में हम बनाते हैं ना तो हम बस ये चाहते हैं कि जब भी उसे कोई खाए तो बस थोड़ी सी तारीफ़ ज़रूर कर दे। और उसकी एक तारीफ़ सुनने के लिए ना हम कई बार घंटों घंटों उस चीज़ का वेट भी करते हैं। क्या आपके साथ भी ऐसा होता है? आई थिंक ये सभी लेडीज़ों के साथ होता होएगा। और कुछ ऐसा हम कैसे कर पाएँ कि वो इंसान बिना तारीफ़ के रहे ही ना? कुछ ऐसा हम अपनी कुकिंग में कैसे करें? तो आज चलिए यही चीज़ें आप सबके साथ मैं शेयर करूँगी। और उससे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ अपना ग्रीन टी। और आज मैं शेयर करूँगी आप सभी से अपना इवनिंग का रूटीन और इवनिंग के रूटीन के साथ साथ बहुत सारे टिप्स भी ऐसे शेयर करूँगी जो आप सभी को कुकिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। और साथ ही साथ कुछ ऐसे टिप्स भी बताऊँगी जो आप सभी को किसी से भी शेयर नहीं करने चाहिए अपने किचन में खाना बनाते टाइम पे। और बहुत बहुत कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें अपनी कुकिंग से रिलेटेड किसी भी लेडीज़ को या किसी को भी नहीं बताना चाहिए कि ये चीज़ हमने कैसे बनाई बनाई है। और आप सोच रही होंगी कि ये तो कोई बात नहीं होती, ऐसा नहीं होता है, बट ऐसा होता है। और जब हम एक गृहस्थ में रहते हैं, गृहस्थी में रहते हैं और उसमें और भी हमसे बहुत सारी परफेक्ट लेडीज़ होती हैं जिन्हें बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस होता है कुकिंग करने का और भी बहुत सारे काम हैं, तो किसी भी एंगल पे अगर हम काम कर रहे हैं ना, चाहे वो कुकिंग है या कुछ भी काम है लाइक, तो उस सभी कामों में ना कुछ हमारे अपने तजुर्बे ऐसे होते हैं जो हमें शायद शायद मेरा मानना है कि किसी से भी शेयर नहीं करने चाहिए। और किस तरह से हम अपनी कुकिंग को एक अच्छे अच्छा सा टेस्ट दे सकते हैं, अपनी पूरी फैमिली का दिल जीत सकते हैं, वो सारी चीज़ें मैंने अपनी लाइफ में शेयर सीखी हैं और उन्हीं चीज़ों को आज मैं शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए अब शुरुआत कर लेते हैं और सबसे पहले मैं यहीं पे आप सभी को एक ऐसा टिप्स बताऊंगी जो आपको बहुत बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। तो देखिए, कोई भी रेसिपी आप अगर बना रहे हैं और उसमें घी, तेल या जो भी आप डाल रहे हैं ना, तो उसकी क्वांटिटी कभी भी किसी को मत बताइए कि आपने कितनी डाली है। जी हाँ, ये एक बहुत बड़ा राज है और रहस्य है और कभी भी उसका नाप तोल आप दूसरों को मत बताना कि मैंने एक चम्मच तेल डाला है, मैंने दो चम्मच तेल तेल डाला है। और जब रेसिपी आपकी है तो उसके सीक्रेट भी आपके ही होंगे। और ये जो चीज़ें होती हैं अगर हम किसी से शेयर कर लेते हैं और उसको पूरा पूरा बजट, पूरा पूरा प्रॉपर तरीके से हम जब बताते हैं और नेक्स्ट टाइम जब आप उसी रेसिपी को उसके सामने बनाएंगे ना, तो उस रेसिपी में बिल्कुल भी टेस्ट नहीं आएगा, स्वाद नहीं आएगा। और ऐसा मेरा मानना है, मैंने बहुत बार ये कोशिश की है जो रेसिपी मैं अकेले में और बिल्कुल सीक्रेट तरीके से बनाती हूँ और उसी रेसिपी को अगर किसी और के सामने और पूरा नपा तुला दिखा कर कि देखो हमने कितना कम ऑयल डाला है, कितना कम घी डाला है, वो सारी चीज़ें जब मैं शेयर करती हूँ तो वो रेसिपी वो टेस्ट नहीं देती है जो रेसिपी मैं अकेले में बनाती हूँ। तो बस यही चीज़ें मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ और ये मैं बना रही हूँ विंटर का छोका। और छोका रेसिपी के कितने कितने ज़्यादा फ़ायदे होते हैं ये सो आप सभी को मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। बच्चों के लिए, बुज़ुर्गों के लिए और उन लेडीज़ों के लिए जिन्हें बहुत ज़्यादा बैक पेन रहता है, उनके लिए तो पूरा रामबाण है ये रेसिपी। और किसी भी तरह का अगर आपके शरीर में दर्द है तो आप ये रेसिपी बनाकर खाएंगे तो तुरंत ही आपको उसका बेनिफिट जो होता है, रिज़ल्ट वो मिल जाएगा। एक ऐसी रेसिपी ये मानी जाती है। और जब न्यू बॉर्न बेबी होता है ना घर में हमारे, तब ये रेसिपी बहुत ज़्यादा बनती है। तो चलिए आप बढ़ते हैं अपने दूसरे टिप्स की तरफ। तो दूसरा टिप्स मेरा ये है कि जो भी रेसिपी आप बना रहे हैं और उसे किस स्टेज तक आप कुक कर रहे हैं और कितनी देर आपने कुक की है, उसकी टाइमिंग आपको किसी को भी बताने की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, अगर आ, कुछ लेडीज़ें हमारे फैमिली में ऐसी होती है ना कि वो मतलब नहीं चाहती कि हम अच्छा खाना बनाकर पूरी फैमिली को खिलाएं, क्योंकि वो भी कुकिंग करती हैं और आप भी कुकिंग करते हैं, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा जेलस तो होता ही है सभी को। और कोई अगर आपकी खाने की तारीफ़ कर दे तो यहाँ पे भी थोड़ा सा जेलस हो जाता है, लेडीज़ों के अंदर ये चीज़ें होती हैं और मेरा मानना है ये सभी घरों में होता होएगा। तो बस यही चीज़ें होती हैं कि हमें कभी भी अपनी जो रेसिपी की कुछ सीक्रेट बातें होती हैं ना, वो किसी के साथ भी शेयर नहीं करनी चाहिए कि हमने कितनी देर इसको कुक किया है और आपको कितनी देर करना है, कितनी देर नहीं करना है। और तीसरा मेरा टिप्स ये है कि जब भी आप कुकिंग कर रही हैं तो कुकिंग करने से पहले ही कोशिश ये कीजिए कि आप जितनी भी प्रिपरेशन है उसको अच्छे से पहले ही करके रख लीजिए। इससे क्या होगा, जो भी रेसिपी आप बना रही हैं ना उस पर आपका पूरा फोकस रहेगा और बहुत ही अच्छे से स्टेप बाय स्टेप आप चीज़ों को यूज़ कर पाएंगी और आपको पहले से ही पता होगा कि आपको कौन सी चीज़ किस टाइम पे डालनी है और आप एक अच्छी प्रिपरेशन नहीं कर पाएंगे तो ज़ाहिर सी बात है कि आप अच्छी रेसिपी भी नहीं बना पाएंगी। और ये मैं उन लेडीज़ों के लिए बता रही हूँ जो कुकिंग में बिल्कुल परफेक्ट नहीं हो पा रही हैं अभी, और मैंने खुद ये चीज़ें ट्राई की हैं तभी मैं आप सबको बता रही हूँ, क्योंकि कोई चीज़ जब हमारे पास जल्दबाजी में अवेलेबल नहीं होती है या फिर कहीं आ, दूर रखी होती है हमसे, तो हम क्या करते हैं उस चीज़ को स्किप कर देते हैं, जिसका जो हर्जाना है ना हमें रेसिपी बनने के बाद भुगतना ही पड़ता है।
और अगर आप एक अच्छी कुकिंग करना चाहती हैं अपने किचन में और अपने हस्बैंड का, अपनी पूरी फैमिली का दिल जीतना चाहती हैं तो ये बहुत मायने रखता है कि आप रेसिपी बनाने से पहले पूरी कुकिंग की जितनी भी तैयारी है वो आप पहले से करके रखिए और सारे मसाले आपके पास अवेलेबल होने चाहिए पहले से ही और कोई भी चीज़ आपको भाग भाग के ना लानी पड़े, क्योंकि बहुत बहुत ही ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट हिस्सा होता है एक अच्छी कुकिंग का कि हमारी एक अच्छी सी प्रिपरेशन हो। और चौथा मेरा टिप्स ये है कि जब भी आप कुकिंग कर रही हैं ना तो कुकिंग करते टाइम पे या मसाले ऐड करते टाइम पे कुछ मसाले ऐसे होते हैं जिन्हें हमें सीक्रेट रखना पड़ता है और एक अच्छा कलर अपनी रेसिपी को देने के लिए उन चीज़ों को कभी भी किसी के साथ शेयर मत कीजिए। लाइक जैसे कि हम हल्दी, मिर्च और धनिया पाउडर ये सब तो डालते ही हैं अपनी रोज़मर्रा की रेसिपी में। तो मैं यहाँ पे बना रही हूँ पास्ता और पास्ते में मैं डालने वाली हूँ थोड़ा सा फूड कलर और ये फूड कलर सभी के किचन में होता है अवेलेबल। लाइक जो हम जर्दा वगैरह बनाते हैं उसमें जो पड़ता है वही वाला फूड कलर मैं इसमें डाल रही हूँ, बिरयानी वाला। तो इस फूड कलर से क्या होगा, रेसिपी में बहुत ही अच्छा सा कलर आ जाएगा और आपको अलग से कोई ज़्यादा केचप वगैरह डालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो पास्ते को एक अच्छा सा कलर देने के लिए मैंने इसमें फूड कलर ऐड कर दिया है, जो मैं किसी को भी नहीं बताने वाली हूँ कि मैंने इसमें फूड कलर डाला है। और जब हम ये रेसिपी खाएंगे तो खाने वाले कहेंगे वाओ कितना रेड रेड है और कितना अच्छा कलर आया है पास्ते का, और बिल्कुल डिफरेंट एक रेसिपी आप अपनी फैमिली को खिला पाएंगी बहुत ही अच्छे टेस्ट में। और साथ में मैंने थोड़ा सा इसमें केचप डाल दिया है, तो केचप के बारे में भी मैं किसी को नहीं बताऊंगी कि मैंने इसमें केचप भी डाला है। और ये चीज़ें सीक्रेट रखनी बहुत ज़रूरी होती हैं और बिल्कुल भी आपको किसी के साथ शेयर नहीं करनी है कि आपने इस इस रेसिपी में क्या-क्या ऐड किया है। नॉर्मली जैसे सब लोग बनाते हैं बस वैसे ही आप सभी ने उस रेसिपी को दूसरों के सामने रखना है, लेकिन जब वो रेसिपी आप खाओगे या देखोगे तो उसका एक अलग ही कलर खिल के आएगा और आज तक किसी ने उनको ऐसी रेसिपी नहीं खिलाई होगी। इस तरह की रेसिपी आप अपने हस्बैंड को, अपनी पूरी फैमिली को आप खिला पाएंगी। तो देखिए, देखते ही देखते मेरा जो पास्ता है वो बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है और अभी बस मैं इसे एक दो मिनट और कुक कर लूँगी। और जिस पानी में मैंने पास्ता बॉईल किया था उसी में, उसी पानी को मैंने इसमें ऐड कर दिया है, क्योंकि पूरा सूखा पास्ता नहीं बनाऊंगी और मेरे हस्बैंड को थोड़ा सा गीला गीला पास्ता पसंद है, तो मैं उसी तरह से उनकी पसंद का पूरा ख्याल रखते हुए मैं खाना बना रही हूँ। और साथ में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ मैगी मसाला, जो कि मैजिक मसाला है, आपके खाने को बहुत अच्छा टेस्ट दे देता है। और कुछ लोगों को इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता है तो उनके लिए आप मसाले को स्किप भी कर सकती हैं, बट आजकल की जो जनरेशन होती है उसको मैगी मसाला बहुत पसंद होता है। और देख सकते हैं आप, हर वाइट में आपको इतना ज़्यादा यमी टेस्ट आने वाला है पास्ते के साथ कि एक एक वाइट आपके हाथों की तारीफ़ करते नहीं थकेगा।
और बाकी किसी भी किचन में उनको इस तरह की रेसिपी नहीं मिलेगी जिस तरह की रेसिपी आप उन्हें बनाकर खिला पाएंगी। तो देखिए, कुकिंग करते टाइम पे कुछ सीक्रेट ऐसे होते हैं जो हम अपनी कुकिंग के दौरान ही सीखते हैं और सीखने में थोड़ा टाइम तो लगता है, कोई भी पहले से ही सीखा हुआ नहीं होता है। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया और यमी पास्ता बनकर तैयार है। तो चलिए इस वीडियो का करूंगी मैं यहीं पे एंड और आप सबसे मिलूंगी कल के एक अच्छे से ब्लॉग में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, मस्त रहिए और इसी तरह के मज़ेदार से ब्लॉग देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए मिलूंगी आप सबसे नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye, Radhe Radhe.